दोस्तों हम लोग यहाँ पे बात करेंगे चयन प्रक्रिया की, जो कि अभी ANM की 2021 में ANM के जो फॉर्म आए थे, कुल वैकेंसी यहाँ पे आठ हज़ार आठ सौ तिरपन वैकेंसी निकाली गई थी और इसके CBT Test कराए जाएंगे। इसमें कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कौन-कौन से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ये सभी का सवाल रहता है दोस्तों। तो इसलिए वीडियो को बनाया गया है कि आपको, ताकि आपको मदद मिल सके, Interview होगा नहीं होगा, और जो एग्जाम लिए जाते हैं किन सब्जेक्ट से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। स्वास्थ्य समिति बिहार यहाँ पे बहुत बड़ी वैकेंसी निकाली, हर साल वैकेंसी कुछ ना कुछ आती रहती है। तो आप जो कैंडिडेट नहीं भर पाए हैं फॉर्म को तो निराश ना हो, अगली बार फिर आएगा इस तरह का फॉर्म। दोस्तों पूरा डिटेल्स क्या है इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कि चलिए यहाँ पे देख लेते हैं। देखिए चयन प्रक्रिया क्या रहेगा इसके बारे में हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। चयन प्रक्रिया जो आपको रहेगा मेधा सूची के आधार पर चयन इसमें किया जाएगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा यहाँ पे, यानी कि सीबीटी आपकी कराई जाएगी ANM के पोस्ट के लिए। और यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो आपको कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट लिया जाएगा वो यहाँ पे सीबीटी हंड्रेड यानी कि हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे आपका सीबीटी लिया जाएगा। इसके बाद Interview जो होगा आपको यहाँ पे Interview ना हो, नन दिया है, यानी कि Interview नहीं कराया जाएगा इसमें, केवल आपका सिलेक्शन जो लिया जाएगा सीबीटी के माध्यम से, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के माध्यम से लिया जाएगा। एक एग्जाम होगा जिसमें से आप ऑब्जेक्टिव प्रश्न पूछे जाएंगे, किस तरह के प्रश्न पूछे जाएंगे ये भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे सैलरी की बात की जा रही है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ सैलरी दिया जाएगा आपको। इसके बाद आपकी मेधा सूची तैयार की जाएगी जिसमें से यदि टाई होते हैं, यानी कि टाई के होने का यहाँ पे कहा जा रहा है, इसका मतलब देखिए कैसे कैंडिडेट जो दो या दो से अधिक कैंडिडेट यदि सामान्य अंक प्राप्त करते हैं तो उनका मेधा सूची कैसे तैयार किया जाएगा इसके बारे में यहाँ पर दिया गया है। और मेधा सूची में यहाँ पे जिसका जन्म तिथि ज़्यादा रहेगा उसको पहले वरीयता दिया जाएगा। इसके बाद यदि जन्म तिथि भी सेम होता है तो उम्र के आधार पे यहाँ पे वरीयता दिया जाएगा। यदि इससे भी काम नहीं बनेगा आपका तो मेधा सूची में यहाँ पर निर्धारण उनके शैक्षणिक योग्यता के आधार पर किया जाएगा। जिसका शैक्षणिक योग्यता यहाँ पे ज़्यादा रहेगा उसको पहले इसमें शामिल किया जाएगा। इससे भी बात नहीं बनेगा तो दसवीं क्लास में यदि आपके नाम के वर्णमाला के आधार पर यहाँ पे रखा जाएगा, जिसका नाम ए से होगा उसको पहले रखा जाएगा, जिसका बी से रहेगा उसको बाद में रखा जाएगा। कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट यहाँ पर कराए जाएंगे। सामान्य वर्ग के जो कैंडिडेट रहेंगे उसको 40 परसेंट अंक लाना है, यानी कि 100 में 40 नंबर लाना है। पिछड़े वर्ग के लिए यहाँ पे छत्तीस दशमलव पाँच परसेंट अंक लाना जरूरी है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के कैंडिडेट हैं यहाँ पे चौंतीस परसेंट अंक लाना जरूरी है। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, महिला, दिव्यांग के लिए यहाँ पे बत्तीस अंक लाना जरूरी है ताकि उनको मेगा सूची में शामिल किया जा सके। और इससे ज़्यादा यदि अंक लाते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। सिलेक्शन प्रोसेस में आपको यहाँ पे एक कुछ स्थान मिल सकता है। ज़्यादा नंबर लाएंगे तो आपके लिए सही रहेगा। हम लोग यहाँ पे बात करेंगे कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे और समय कितना रहेगा क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। यहाँ पे देखिए ANM के लिए यहाँ पे जनरल नॉलेज पूछा जाएगा और जनरल नॉलेज में आपको बीस प्रश्न पूछे जाएंगे। एक मार्क का एक रहेगा क्वेश्चन, एक नंबर का एक क्वेश्चन रहेगा। और एनालिटिकल एबिलिटी पूछा जाएगा जो कि आपको एक नंबर का रहेगा, बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद न्यूमेरिकल एबिलिटी रहेगा, एक, एक नंबर का रहेगा, बीस क्वेश्चन पूछा जाएगा यहाँ पे, यानी कि बीस मार्क्स का पूछा जाएगा। और टेक्निकल क्वेश्चन पूछे जाएंगे जो कि आपके सब्जेक्ट से रहेंगे, ANM में जो पढ़ाया जाता है उस सब्जेक्ट से रहेंगे। बीस, यहाँ पे बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको दो मार्क्स का रहेगा, एक क्वेश्चन दो मार्क्स का रहेगा। यानी कि टोटल जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको यहाँ पे अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे और टोटल मार्क्स जो रहेगा सौ नंबर का रहेगा और दो घंटा समय दिया जाएगा आपको। ठीक है, इसमें कोई निगेटिव मार्किंग नहीं रहेगी, सारा क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है। अस्सी क्वेश्चन है तो अस्सी सॉल्व करेंगे आप, क्वेश्चन नहीं भी आता है तो उसको भी सॉल्व करना है। ऐसे कैंडिडेट जो पूरा क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाते हैं, जैसे अस्सी क्वेश्चन है उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे हैं, तो आप अपने मन से भी उसको सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि निगेटिव मार्क नहीं है इसमें, यानी कि यदि गलती भी करेंगे तो उसका नंबर नहीं कटेगा। यदि आपका मेगा सूची में नाम आता है तो इसके बाद आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराया जाएगा या काउंसलिंग कराया जाएगा, दोनों साथ ही होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन काउंसलिंग। तो इस तरह का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।